हमारे बाजार के लिए अब क्या इंपॉर्टेंट रहेगा इस डेटा को देखते हुए, एंड ऑफ कोर्स हमारी भी पॉलिसी अगस्त के पहले हफ्ते में आने वाली है, तो थोड़ा उसकी तरफ भी अब हम फोकस बनेगा।
हाँ बिल्कुल, उससे पहले ए, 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 एक चीज क्लियर करना चाहता हूँ, जो अमेरिका में ब्याज दरें हैं वो महंगाई है वो नाइन पॉइंट वन परसेंट के आसपास लेटेस्ट आंकड़ा, और जो ब्याज दरें पिछली बार पौन परसेंट बढ़ने के बाद पौने दो परसेंट हो गई, तो नेट नेट आप ये समझिए साढ़े सात परसेंट वहां पर नेगेटिव इंटरेस्ट रेट है। यूरोप में सबसे ज्यादा लगभग नौ परसेंट नेगेटिव इंटरेस्ट है, ब्रिटेन में लगभग लगभग आठ परसेंट के आसपास नेगेटिव इंटरेस्ट रेट है, और हमारे यहाँ जो नेगेटिव इंटरेस्ट रेट है वो दो परसेंट के आसपास है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हम कितनी बेहतर सिचुएशन में अगर नेगेटिव इंटरेस्ट रेट के लिहाज से देखें, यानी कि हमने समय से पहले ही ब्याज दरें बढ़ाना भी शुरू कर दिया और हमारी महंगाई भी कंपेरेटिवली काफी बेहतर है। अब आप ये कहेंगे सात परसेंट और नौ परसेंट में बहुत फर्क थोड़ी होता है महंगाई में, बात तो सही है, नहीं होता, लेकिन भारत हमेशा से ज़्यादा महंगाई वाला देश रहा है और ज़्यादातर विकासशील विकासशील देशों में ये होता है, वहाँ महंगाई ज़्यादा ज़्यादा होती है, और जो डेवलप कंट्रीज है वहाँ पर inflation दो परसेंट तीन परसेंट और बहुत हो गया तो चार परसेंट, उससे ज़्यादा जाता नहीं। तो अमेरिका में नौ परसेंट जाए और भारत में सात परसेंट रहे तो ये बड़ा अचीवमेंट कह सकते हैं, या फिर यूं कह सकते हैं कि हम महंगाई के लिहाज से काफ़ी बेहतर है। उसकी एक बड़ी वजह यह है कि हमारे पास जो भी महंगाई है वो इम्पोर्टेड है, बाहर से आने वाली महंगाई है, लोकल महंगाई बहुत ज़्यादा नहीं है। खाने पीने की चीज़ों के दाम एमएसपी वगैरह की वजह से हर साल बढ़ते हैं, लेकिन साथ ही प्रोडक्शन भरपूर है, इसलिए आपके लिए वहां पर महंगाई कम है। जो कुछ भी महंगाई हमारी है ज्यादातर कच्चे तेल की वजह से है, वो कमोडिटीज की वजह से जो ग्लोबली लिंक्ड है या जो हमें ग्लोबल मार्केट से इंपोर्ट करनी होती है। ये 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 एक क्लेरिफिकेशन देना चाहता। अब आपका सवाल क्या था दीप, एक बार जरा मुझे फिर से पूछिए।
सर इसी लाइन पर था कि अब हमारी पॉलिसी पर भी फोकस आता है, हमारी महंगाई पर भी नजर है, और हमारे लिए क्या मायने है जो ग्लोबली मंदी का डर है, डॉलर मजबूत हो रहा है और ऑफ कोर्स ये जो सारा डेटा आ रहा है।
रुपया थोड़ा और कमजोर हो सकता है दीप, अमेरिका की महंगाई के आंकड़ों को देखकर। RBI ब्याज दरें अच्छी खासी बढ़ाएगा अगली पॉलिसी में, <coughs> मुझे डर है अगर इसको देखते हुए, और अगर RBI को ये पूरा भरोसा हो जाए कि अमेरिका एक परसेंट इस बार बढ़ाने ही वाला है, तो हो सकता है पहले भी अगर RBI बढ़ाने का फैसला ले ले थोड़ा, तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि RBI इस बार है ना महंगाई को लेकर और साथ ही ब्याज दरों को लेकर बहुत कॉशियस और एग्रेसिव अप्रोच लेकर चल रहा है। और आप देखिए जब पहली बार RBI ने 40 बेसिस पॉइंट ब्याज दरें बढ़ाई मिड टर्म पॉलिसी लाकर, नहीं तो आमतौर पर आराम से वो पॉलिसी टू पॉलिसी जाने जाते हैं, और पिछली पॉलिसी में उन्होंने बिल्कुल भी मतलब हॉकिश स्टेटमेंट दिए नहीं, आराम से कहा कि कोई फिलहाल हम बदलाव नहीं कर रहे हैं अकोमोडेटिव, लेकिन उन्हें लगा कि नहीं ये वक्त है एग्रेसिवली स्टैंड चेंज करके ब्याज दरें बढ़ाने का, तो उन्होंने किया है। सो हो सकता है अगर अमेरिका में और सिचुएशन फेड की तरफ से ज़्यादा खराब होती दिखे, डॉलर यहाँ से और निकले, करेंसी और ज़्यादा वीक हो, तो उस हिसाब से RBI हो सकता है समय से पहले एक्शन लेने की कोशिश करे। ये एक्शन वहां से। बाकी रहा सवाल हमारे बाजारों का, तो बाजारों को तो देखिए अमेरिकी।
inflation पता है, अमेरिका की ब्याज दरें बढ़ना पता है और साथ ही अब बाइडेन साहब का स्टेटमेंट भी पता है, तो बाजारों का रिएक्शन लिमिटेड होगा। हाँ, इकोनॉमिक रिएक्शन आपको थोड़े लंबे समय में ज़्यादा देखने को मिलेगा। जी दीप।
बिल्कुल, तो चलिए ये है आपके लिए पूरा डेटा का विश्लेषण, ग्लोबल मार्केट्स पर जो नजर है और जो एक्शन आ रहा है। अच्छी बात है, लगातार दूसरे दिन कच्चे तेल को हम सौ डॉलर सौ डॉलर के नीचे इस समय देख रहे हैं।